यूटूब एब पर घंटी बजाओ और खबरे अभी तक की हर खबर की अपडेट पाओ जमुकश्मीर में आतंकियों द्वारा शुजात, बुखारी और सेना के जवान औरंग जेब की हत्या करने के बाद पूरे देश में गुस्सा है रमजान के मौके पर घाटी में लागू किये गए सेना के सीजफायर को हटाने के लिए अब देश की कई हिस्सों से मांग उठ रही है बतायजवाराई की राजनात ने घाटी के हलातों से प्रधान मंत्रे नरेंटर मोधी को अफगत करवाया सीजफायर के दोरान ही ईद के त्योहार से ठीक पहले इन वारदातों ने हर किसी को सकते में डाला है इसके बाद से सरकार पर सीज फायर का कोई बड़ा फैसला लेने का दबाव बन रहा है जमो कश्मीर में आतंक्यों द्वारा सुजात, बुखारी और सेना के जवान औरंग जेब की हत्या करने के बाद पूरे देश में गुस्सा है रमजान के मौके पर घाटी में लागू किये गए सेना के सीज फायर को हटाने के लिए अब देश के कई हिस्सों से मांग उठ रही है जमुकश्मीर में सीज फायर के अवधी को बढ़ाने को लेकर केंड्रे ग्रिया मंतरी राजनात सिंग ने स्तारे जून को बड़ा एलान किया है करेंगे उन्होंने एक सवाल के जवाब में कहा कि 16 जून तक घाटी में सीज फायर और सैने उप्रेशन पर रोक लगे हुई है और स्तारे जून के बाद ही इस पर कुछ बोलूँगा ये एलान के बाद के बाद एलान के लिए ये करेंगे